Hello everyone, welcome again on the YouTube channel of Udit Pharmacy. मेरा नाम है आशीष राय। तो आज हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट MCQs Chapter-7 से। तो अभी आपने अगर नहीं देखा है चैप्टर 1 टू 6 के MCQs तो आप प्लीज़ देखिए, आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल होगा वो। तो चलिए आज के इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। D Pharma 1st Year के Pharmaceutical Chemistry के कुछ इंपॉर्टेंट MCQ जो कि मैंने Chapter-7 से ऑप्ट आउट किए हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 है कि what is the normal rate of heart rate of healthy individual. ठीक है, तो एक हेल्दी इंडिविजुअल जो स्वस्थ आदमी है तो उसका नॉर्मल हार्ट रेट क्या होना चाहिए, एक रेंज होता है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। ठीक है, तो सबसे पहले हम पढ़ किसके बारे में, Chapter-7, ऐसे ड्रग जो कि हमारे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम पे, हमारे हार्ट पे डायरेक्टली काम करते हैं। ठीक है, हार्ट रेट बढ़ जाना, हार्ट में दर्द बढ़ना, तो अलग-अलग चीज़ें में, अलग-अलग बीमारियों में अलग-अलग दवाएं चलती हैं, तो उनके बारे से, उनके बारे में हम इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले क्वेश्चन 1 आता है कि नॉर्मल हार्ट रेट किसी हेल्दी इंडिविजुअल का क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं बीपीएम क्या होता है, बीट्स पर मिनट। ठीक है, कहीं कहीं क्वेश्चन आपको मिलेगा कि बीपीएम का फुल फॉर्म बताइए, तो आप बीट्स पर मिनट याद रखिएगा, बीपीएम का फुल फॉर्म होता है। तो आप जब आवाज़ सुनते हो धक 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 धक, तो ये बीट्स जो होते हैं ना यही होते हैं, धक धक, तो बीट्स पर मिनट, एक मिनट में कितनी बार ये आवाज़ आती है, बीट्स आपकी आपको महसूस होती हैं या सुनाई देती हैं, स्टेथोस्कोप से तो पूरी सुनाई देती हैं, लेकिन आप महसूस भी कर सकते हो कि बीट्स एक मिनट में कितने देर आ रही हैं। तो एज ए ये आपको बी फार्मा में एक प्रैक्टिकल भी कहला, कराया जाता है, तो वहाँ भी आपको सीखने को मिलेगा, या आप, आप अपने आप से भी एक्सपेरिमेंट के कर सकते हो। तो सबसे पहले हम इसका राइट आंसर पे चलते हैं कि नॉर्मल हार्ट रेट, इसमें कोई ट्रिक नहीं है, बस आपको याद रखना है कि नॉर्मल हार्ट रेट जो होता है कि हेल्दी इंडिविजुअल का, वो 60 से 100 के बीच में आना चाहिए। अगर 60 से कम आता है तो आप बहुत ही बुरे कंडीशन में हैं, 100 से ज़्यादा आता है तो भी आपको दवाइयों की ज़रूरत है। ठीक है, तो नॉर्मल हार्ट रेट जो होती है इंडिविजुअल की 60 से 100 बीपीएम। ठीक, क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ क्लियर होता है। क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है कि what does arrhythmia, अब एंटी अरिथमिक ड्रग्स आप अगर पढ़े होगे तो हम कब देते हैं, जब हार्ट रेट बढ़ जाता है। ठीक है, हार्ट रेट क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, तो हम वहां पे एंटी अरिथमिक ड्रग देते हैं। ठीक है, तो अरिथमिया का मतलब क्या होता है, अरिथमिया का मतलब होता है जब हमारा हार्ट का रिदम, या रिदम को ही रेट बोलते हैं, ठीक है, जब बिगड़ जाए तो irregular heart rhythm is also known as arrhythmia. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इर्रेगुलर हार्ट रिदम। तो option B is the right answer. Regular heart rhythm को अरिथमिया नहीं कहते हैं। सिस्टोलिक डायस्टोलिक प्रेशर तो आपको पता ही होगा, नन ऑफ these का ऑप्शन हो नहीं सकता। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर 2 का इर्रेगुलर हार्ट रिदम। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 में।
वेरापामिल, वेरापामिल बहुत ही रेयर ड्रग है, आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। तो वेरापामिल का आप जरूर याद रखिए कि वेरापामिल कौन सी है, तो वेरापामिल हमेशा याद रखिए कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, ठीक है। तो यही पूछा गया आपसे तो वेरापामिल किस क्लास के अंडर आती है, ठीक है। तो आपको कई एंटी एंजाइनल में भी दिखेगा आपको, ये आपको एंटी एंजाइनल के साथ साथ आपको एंटी अरिथमिक में भी ये क्लास देखने को मिलेगी। तो बहुत सारे क्लासिफिकेशन में वेरापामिल मतलब कैल्शियम चैनल ब्लॉकर आपको पढ़ने को मिलेगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के अंदर वेरापामिल, डिल्टियाजेम और भी कई सारे ड्रग्स हैं जो कि आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री क्लियर है। अगर आपको पूछा जाता है सोडियम चैनल ब्लॉकर से कोई, तो लिग्नोकेन, लीडोकेन अलग अलग होते हैं। बीटा ब्लॉकर में मेटाप्रोलॉल, एटिनोलॉल, ये सब ड्रग आती हैं। तो मैं एक क्वेश्चन में बताऊंगा कि कैसे कैसे हमको रिकॉल करना है, ध्यान रखना है कि कौन से क्लास की ड्रग कैसे हमें याद रहे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है, option B. Question number four की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में है which of the following is a ACE inhibitor. ACE inhibitor का क्वेश्चन आपको जरूर से मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। ये बहुत ही आ, ये क्वेश्चन तो आने वाला है, ठीक है, ये मेरी गारंटी है कि एस इनहिबिटर से आपको एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा एस इनहिबिटर्स में। तो ये याद रखिए जो ड्रग्स प्रिल से खत्म होती हैं तो उन्हें हम एस इनहिबिटर्स कहते हैं। तो all ACE inhibitors share the common suffix pril, remember April याद रखो, लास्ट में प्रिल, तो प्रिल कहीं लगा हुआ है तो वो एस इनहिबिटर ही है। तो इसके कॉमन है captopril, ramipril, enalapril, fosinopril, lisinopril, benazepril, quinapril. तो यहाँ पे प्रिल कहीं दिख रहा है तो ये भाई साहब है प्रिल, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कैप्टोप्रिल। तो एस इनहिबिटर्स में आप जरूर ध्यान रखिए कि जो दवाएं प्रिल से खत्म होती हैं तो उन्हें हम एस इनहिबिटर्स कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में which class of drug use in treatment of elevated blood pressure. तो अब हम देखते हैं कि बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर, जब किसी इंसान में ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है तो हम कौन सी दवाएं लेते हैं। तो एक एक ऑप्शन में देखते हैं। एंटी अरिथमिक क्या होता है, क्या होता है, हार्ट रेट बढ़ जाए, तो हार्ट रेट तो बोला नहीं इसने, ब्लड प्रेशर बोला। एंटी एंजाइनल बेसिकली ये चेस्ट पेन, एंजाइना पेक्टोरिस, तो चेस्ट पेन अगर किसी को होता है तो क्या होता है, ये एंजाइना पेक्टोरिस जो एक बीमारी होती है उसमें दवाएं जो इस्तेमाल होती हैं उसको एंटी एंजाइनल बोलते हैं, ठीक है, angina pectoris. None of this तो हो नहीं सकता। एंटी हाइपरटेंसिव, हाइपरटेंसिव जब ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक है, तो ब्लड प्रेशर राइज होता है तो हम एंटी हाइपरटेंसिव दवाएं देते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option B, anti hypertensive agent, ठीक है। तो ऐसी क्लास ऑफ ड्रग जो कि बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने का काम करती हैं उन्हें बोलते हैं एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट। तो अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है In captopril which ring is present in the chemical structure. तो क्वेश्चन ये है, ऐसे क्वेश्चन मैंने ऑप्ट आउट किए हैं हर एक, अ, हर एक चैप्टर्स में। तो कैप्टोप्रिल में कौन सा रिंग प्रेजेंट है, तो यहाँ पे एक रिंग दिख रही है, ये हेट्रोसाइक्लिक रिंग है, ठीक है। हेट्रोसाइक्लिक रिंग किस, किस लिए, क्यों बोला गया इसको हेट्रोसाइक्लिक रिंग, तो इसलिए क्योंकि यहाँ पे एक हेट्रो एटम यहाँ प्रेजेंट है जो कि नाइट्रोजन। और भी कई सारे हेट्रो एटम आते हैं जैसे ओ एस पी एन, ठीक है। तो यही चार आपको पढ़ने हैं। तो इसके साथ साथ यहाँ पे पूछा गया कि ये इस रिंग को बोलते क्या है, तो इस रिंग का नाम होता है पायरोलिडीन। अगर एन लगा है तो पायरोलिडीन, फ्यूरॉन के लिए ओ कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। एन के जगह ओ लग गया तो फ्यूरॉन। अब पायरोल के लिए और भी स्ट्रक्चर्स होते हैं, वो मैं बताऊंगा आगे चैप्टर्स में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन जो कि है which class of drug used in chest pain. जैसा मैंने अभी पिछले के पिछले क्वेश्चन में बताया कि anti arrhythmic drug heart rate बढ़ जाती है तो यूज होती हैं, ठीक है। Heart rate, anti hypertensive blood pressure और एंटी एंजाइनल चेस्ट पेन, ठीक है। चेस्ट पेन में इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं जैसे एंजाइना पेक्टोरिस बीमारी में इस्तेमाल की जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एंटी एंजाइनल एजेंट्स, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ते हैं अब। क्वेश्चन नंबर एट है निकोरांडिल। निकोरांडिल अगर आपको एंटी एंजाइनल ड्रग का क्लासिफिकेशन याद है तो आप आसानी से तुरंत कर लोगे। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर में बिल्कुल नहीं, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर में वेरापामिल, डिल्टियाजेम, एम्लोडिपिन, ये सब दवाएं आती हैं। वहीं पोटेशियम चैनल ब्लॉकर में आती हैं पोटेशियम चैनल ब्लॉकर्स, तो ये किस में आती हैं, ये आपकी एंटी अरिथमिक ड्रग्स आती हैं। अगर आपको याद होगा एंटी अरिथमिक ड्रग्स में एक क्लास आती है जिसको हम पोटेशियम चैनल ब्लॉकर करते हैं, ब्लॉकर कहते हैं। तो एंटी अरिथमिक में एक और क्लास आती है जो कि सोडियम चैनल ब्लॉकर कहलाती है। अगर आपको लर्न है तो वहां से आप रिकॉल कर सकते हो। लेकिन केवल एक ही ड्रग है एंटी एंजाइनल में जो कि है पोटेशियम चैनल ओपनर। तो बहुत कोई जल्दीबाजी मत करिएगा, पोटेशियम चैनल एक जगह ओपनर लिख रखा है, एक जगह ब्लॉकर रखा है, तो इसलिए याद से बहुत ध्यान से टिक लगाइएगा, या आप फिल इन द ब्लैंक्स में आता है तो भी आप बहुत ध्यान से लिखिएगा। Potassium channel opener is the right answer, not blocker, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, मैं ऐसे एक एक क्वेश्चन जरूर डाल रहा हूँ हर एक वीडियो में कि ब्रांड नेम का क्वेश्चन भी यह रहे, ठीक है, आपको बहुत हेल्प मिलेगी इसकी। आइसॉर्डिल, तो मैं ऐसे ही क्वेश्चन डाल रहा हूँ जो आपको ड्रग से रिलेट कर सको। आइसॉर्डिल, तो आइसॉर्डिल इनमें से किसी से रिलेट हो रहा है, आइसो से, तो आइसो सॉर्बिड, तो ये है इसका राइट आंसर। तो ऐसे ही रिलेट करके आप लर्न कर सकते हो ब्रांड नेम्स को, ठीक है। <clears throat> चलिए तो अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है एटिनोलॉल। एटिनोलॉल जैसे, जैसे मैंने बताया था कि एंटी हाइपरटेंसिव की ड्रग्स जैसे एस इनहिबिटर हो गई, अल्फा ब्लॉकर को कैसे लर्न करेंगे वो चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ। तो एस इनहिबिटर की ड्रग्स हमेशा प्रिल से खत्म होती हैं, ठीक है, अब A R Bs, A R B की ड्रग्स जो खत्म होती हैं वो सार्टन से खत्म होती हैं। ठीक है, ए आर बी क्या है, angiotensin renin, angiotensin renin blockers. ठीक है, इनको रिसेप्टर को ब्लॉक करते हैं। अल्फा ब्लॉकर की जैसे अल्फा रिसेप्टर, अल्फा ब्लॉकर्स ये ओसिन से खत्म होती है, जैसे डॉक्साजोसिन, टेराजोसिन। बीटा ब्लॉकर लॉल से खत्म होती हैं, मेटोप्रोलॉल, लेबिटोलॉल, एटिनोलॉल अलग अलग होते हैं। कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स हमेशा डिपिन से खत्म होती हैं, एम्लोडिपिन, निकार्डिपिन, सारी नहीं लेकिन मेजॉरिटी। अब कैल्शियम चैनल ब्लॉकर में डिल्टियाजम, वेरापामिल भी तो है, तो उसको एक आध एक्सेप्शंस होते हैं। डायरेटिक में आइड से खत्म होने वाली दवाएं आइड के डायरेटिक्स के अंदर आती हैं, फ्यूरोसिमाइड, हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड, आइसोसॉर्बाइड, तो ये सब दवाएं डायरेटिक्स के अंदर आती हैं। तो ऐसे भी आप लर्न कर सकते हो किसी भी क्लास की ड्रग, एंटी हाइपरटेंसिव क्लास की ड्रग। तो अब क्वेश्चन की तरफ आते हैं। एटिनोलॉल, एटिनोलॉल लॉल वाला कौन सा है, ये बीटा ब्लॉकर्स वाले लॉल हैं। ठीक है, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, beta blocker. Beta blocker is the right answer. ठीक है, तो एटिनोलॉल बीटा ब्लॉकर के अंदर एंटी हाइपरटेंसिव क्लासिफिकेशन के अंदर आता है। अब आज के इस वीडियो के आखिरी क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। टेन नहीं, मैंने इलेवन रखा है। एक क्वेश्चन ऐसा भी आपको देखने को मिलेगा कि <clears throat> कोई भी केमिकल का नाम दिया है या स्ट्रक्चर तो देना पॉसिबल नहीं है, तो एक नाम अगर आपको ऐसा दे दिया है तो मैं पहले से बोल रहा हूँ कि जो भी केमिकल स्ट्रक्चर के नाम छोटे हैं, आपको लगते हैं कि एक लाइन में आ जाएंगे, तो ऐसे केमिकल नाम आप याद रखो ये किसका केमिकल नाम है। ठीक है, तो ये है फाइव फाइव डाइफिनाइल इमिडाजोलिडीन। तो ये देखिए ये इमिडाजोल की रिंग है, जब दो एन लगते हैं तो इमिडाजोल, और वहीं अगर एन केवल एक लगता है तो उसको क्या बोलते हैं, आ, इसको फ्यूरॉन बोलते हैं, सॉरी फ्यूरान बोलते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे दो एन लगा है तो इसको इमिडाजोल बोलते हैं। लिडीन क्यों? क्योंकि यहाँ से दो ब्रांचिंग गई है। टू फोर डाइओन क्योंकि दो ऑक्सीजन ग्रुप लगे हैं, डबल बॉन्ड ओ, इसके साथ फाइव फाइव डाइफिनाइल, फाइव पोजीशन यही है, एक फिनाइल ये, एक फिनाइल ये, तो इस तरीके से डाइफिनाइल इसको कहा जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है कि ये कौन से ड्रग का स्ट्रक्चर है। ठीक है, तो ये ड्रग का स्ट्रक्चर है, ना ही एटिनोलॉल का है ना ही फ्यूरोसेमाइड का, तो इसका राइट आंसर है फेनोटाइन। अगर आप देखोगे, कंपेयर करोगे तो स्ट्रक्चर आपको फेनिटोइन सोडियम का ही मिलेगा। अब इसके साथ अगर Na plus भी लग जाए तो इसको हम बोलते हैं फेनिटोइन सोडियम, तो आपके इस सिलेबस में आता है। तो यहाँ पे ग्यारह इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो मैंने डिस्कस कर लिए हैं, तो आप प्रैक्टिस करिए इसके, ज़्यादा से ज़्यादा इसको बार बार देखिए, आप रिकॉल करिए, आपके एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं क्वेश्चंस, आपको बहुत अच्छे नंबर्स दिलाने के लिए बहुत ही कारगर हैं ये क्वेश्चंस। एक एक नंबर के क्वेश्चन में ही आपके मार्क्स बनते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। बड़े बड़े क्वेश्चन में आप कुछ ना कुछ लिख लोगे तो आधा नंबर, दो नंबर, चार नंबर का दो नंबर, ढाई नंबर आपको मिल जाएंगे। लेकिन अगर यहाँ पे एक नंबर का क्वेश्चन गलत हुआ तो वो पूरा जीरो हो जाएगा, यहाँ पे कोई चांसेस नहीं है आपको कुछ भी मिलने का, तो ध्यान रखिएगा।
ये ऐसे क्वेश्चन पे। अब आपको Udit Pharmacy ऐप पे अगर विजिट करना है तो आपको क्या-क्या अवेलेबिलिटी है, क्या-क्या सुविधाएं दी जाती हैं, तो वो उस बारे में मैं बात करने चाह रहा हूँ। सबसे पहले Udit Pharmacy ऐप पे D pharma first year second year के लिए बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है D pharma first year और सेकंड ईयर के लिए। तो वहाँ पे रिकॉर्डेड क्लासेस हैं, लाइव क्लासेस हैं, ई बुक, पीडीएफ नोट्स हैं, चैप्टर वाइज एक्सरसाइजेज कराई जाती हैं, टेस्ट कराए जाते हैं, लाइव चैट्स, आपको हिंदी समझ आता है हिंदी में समझाया जाएगा, इंग्लिश समझ आता है तो इंग्लिश में समझाया जाएगा। कंप्लीट पांच सब्जेक्ट फर्स्ट ईयर के लिए, कंप्लीट छः सब्जेक्ट सेकेंड ईयर के लिए आपको प्रोवाइडेड कराए जाएंगे at a genuine price cost of fourteen ninety nine। अब आपको नेटवर्क प्रॉब्लम है, मोबाइल नहीं है, लैपटॉप नहीं है, कोई बात नहीं, D Pharma 1st Year के लिए अभी सुविधाएं हैं कि आप हार्ड कॉपीज़ भी मना मंगा सकते हो स्टडी मटेरियल, जिसमें थ्योरीज भी हैं, मॉडल पेपर भी हैं, सब कुछ। लेकिन हार्ड कॉपी स्टडी मटेरियल से आप पास ही हो सकते हो। अच्छे नंबर के लिए आपको लाइव क्लासेस को ज्वाइन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी 999 के जेन्युइन प्राइस कॉस्ट पे है। D Pharma exit exam की कोई तैयारी कर रहा है तो MCQ सारे सब्जेक्ट्स के अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स हैं, अकॉर्डिंग टू पीसीआई सिलेबस सारे क्वेश्चन बनाए गए हैं। 499 इसका प्राइस कॉस्ट है। तो अगर आपको Udit Pharmacy ऐप पे विजिट करना है तो तीन स्टेप का प्रोसेस है। सबसे पहले आप गूगल प्ले स्टोर में जाइए, ये हमारा लोगो है Udit Pharmacy क्लासेस को आप सर्च करिए, उसको इंस्टॉल करिए, फ़ोन नंबर से वेरीफाई करिए अपने आप को, नाम लिखिए, ईमेल आईडी लिखिए और welcome to Udit Pharmacy, ठीक है। तो स्टोर सेक्शन में जाके आप कोई भी कोर्स परचेज कर सकते हो। इस बीच आपको कोई भी दिक्कत आती है तो nine two one three zero three one zero zero पे आप कॉल कर सकते हो। सुबह आठ बजे से छः बजे तक आपको मदद दी जाएगी, ठीक है। आप छः आठ बजे के पहले मत करिएगा, छः बजे के बाद भी आप ट्राई मत करिएगा, कोई भी अवेलेबल नहीं रहेगा, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपको बहुत हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Thank you so much, bye bye.